आप सभी का मेरे वीडियो पे स्वागत है और आज की वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको एक नई जानकारी देने वाली हूँ। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको सही जानकारी प्राप्त हो सके। वीडियो अच्छी लगे लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए आए हैं सब्सक्राइब कीजिएगा। बहुत से लोग मेरे वीडियो को देखकर छोड़ जाते हैं और वीडियो को देखने के बाद चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। सब्सक्राइब करना मत भूलिए, सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि स्वयं सहायता समूह से जुड़ी हुई बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जिसकी वीडियो मैं बनाती हूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको पहले पहले मिलती रहेगी और आप तक सही जानकारियाँ पहुँचती रहेंगी। चलिए बात कर लेते हैं आज की वीडियो में क्या है, कुछ नया है, कौन सी नई योजना पर मैं बात करने वाली हूँ। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि स्वयं सहायता समूह के माध्यम से सरकार जो है वो एक नई पहल करने जा रही है और इस नई पहल में क्या है कि सरकार स्वयं सहायता समूह के लिए शॉपिंग मॉल बनाएगी और मार्केट बनाएगी, बाज़ार उपलब्ध कराएगी और आप ऑनलाइन मार्केटिंग करके भी आप पैसा कमा सकती हैं। तो स्वयं सहायता समूह की महिलाएँ ऑनलाइन मार्केटिंग करेंगी, इसको कैसे करना है इस पर मैं वीडियो अगली बनाऊंगी और बताऊंगी उसमें सरकार ने आपको क्या सहायता दी है कि ऑनलाइन मार्केटिंग आप कैसे सीख पाएंगी। इसके अलावा सरकार जो है वो समूह की महिलाओं के लिए वो बना रही है, मॉल वगैरह बना रही है और बाज़ार बना रही है, आउटलेट बना रही है, जिससे कि समूह की जो महिलाएं हैं वो अपने उत्पाद जो बनाती हैं उनको एक बाज़ार मिल सके और वहाँ जाकर वो अपने सामान को बेच सके और अधिक मुनाफा कमा सके। वहाँ अपनी वो दुकान, अपना स्टॉल बना सकती हैं, स्टॉल लगा सकती हैं, दुकान में सामान रख सकती हैं। जब बाज़ार बनेगा, मार्केट बनेगी तो समूह की महिलाओं को भी दुकानें मिलेंगी और उनका अपना एक बाज़ार होगा, तो वहाँ पे वो अपने साम, बनाए हुए सामानों को बेच सकती हैं। और समूह की महिलाएं बहुत से अच्छे अच्छे उत्पाद बनाती हैं, जैसे जूते चप्पल और पापड़, बरी, दलिया, सैनिटाइज़र है आपका और मास्क वगैरह है, पीपीई किट है, दाल है, चावल है और साबुन है, बहुत सारे उत्पाद हैं जो उनके वो बनाती हैं। तो उनको एक अच्छा बाज़ार मिल जाएगा और उनके उत्पाद अच्छे दामों में बिक पाएंगे, जिससे वो अच्छा मुनाफा कमा पाएंगी। तो समूह की महिलाएं, चूँकि इस समय कोरोना चल रहा है तो सबसे अधिक जो समूह की महिलाएं हैं वो मास्क बनाने का काम कर रही हैं, सैनिटाइज़र बनाने का काम कर रही हैं, पीपीई किट बनाने का काम कर रही हैं, काढ़ा के लिए जो है पाउडर बनाने का काम कर रही हैं, तो पैकेट वगैरह बनाती हैं, जिससे उनका जो उत्पाद है वो बाज़ार तक पहुंचने में समस्या होती है, क्योंकि वो गांव के ही बाज़ार तक सीमित रहता है और उनकी आमदनी अच्छी नहीं हो पाती है, दूर दूर तक उनका उत्पाद नहीं पहुंच पाता है। तो अब सरकार जो है वो समूह की महिलाओं के लिए जो मार्केट और आउटलेट और जो भी हॉट वगैरह बना बना रही है, उसमें समूह की महिलाएँ अपनी दुकानें कर पाएँगी, अपने सामान को अच्छे से बेच पाएँगी और इस तरह से उनका सामान शहरों तक पहुँच पाएगा और शहरों से राज्य, जिला, दूसरे जिला, दूसरे राज्य में वो फैल सकेगा और अच्छे से वो उस सामान को सेल कर पाएँगी, अधिक से अधिक बेच पाएँगी। तो शहर तक मिलेगा बाज़ार। क्या होता था कि स्वयं सहायता समूह की जो महिलाएँ एसएसजी की महिलाएँ हैं, उनके उत्पाद फ़िलहाल गाँव के ही बाज़ारों में बिक पाते थे और वहीं वो बेच पाती, जिससे आसपास के गाँव ही वाले ही उनके सामान को ख़रीद पाते थे। तो अब सरकार ने योजना बनाई है कि शहरों और राज्यों के बाहर तक बाज़ार की व्यवस्था समूह की महिलाओं के लिए की जाए, जिससे कि वो उनको सामान जो है दूर दूर तक बिक पाए। और इसके लिए उनके उत्पादों की गुणवत्ता भी चेक की जाएगी और उनकी पैकेजिंग अच्छी होनी चाहिए। उनके उत्पादों को अच्छा नाम दिया जाएगा, ब्रांड नाम दिया जाएगा, जैसे कि यहाँ पे पलास ब्रांड नाम दिया गया, जिससे कि उनके सामान बढ़िया उत्पाद होंगे। तो बढ़िया जब पैकेजिंग होगी, बढ़िया ब्रांड नेम होगा, तो उससे उनके उत्पाद को एक अलग पहचान मिलेगी और वो अधिक मात्रा में बेच पाएँगी। तो अभी तक क्या होता है कि समूह की महिलाएँ जो उत्पाद बनाती हैं उनका अपना कोई ब्रांड नेम नहीं होता है, जिससे उनको नई पहचान नहीं मिल पाती है। तो सरकार के माध्यम से उनको ब्रांड नेम दिया जाएगा और उनका सामान जो है अच्छी पैकेजिंग के साथ, ये सब ट्रेनिंग सरकार के द्वारा ही समूह की महिलाओं को मिलेगी और उनके उत्पाद अच्छे जो है पैकेट में पैक होके उसके बाद मार्केट में उतारे जाएँगे, जिससे कि वो अच्छा मुनाफा कमा सकें। और इससे समूह की आमदनी बढ़ेगी, तो उनकी आमदनी बढ़ने से उनकी आर्थिक स्थिति में भी सुधार आएगा और जिस तरह से आर्थिक स्थिति में सुधार होने से गाँव की स्थिति में भी सुधार होगा। तो जो सरकार इस योजना पे काम कर रही है, बहुत ही जो है प्रभावी योजना और बहुत ही सराहनीय योजना है, प्रयास है, जिससे कि समूह की महिलाएँ भी आगे निकलेंगी, गाँव से बाहर निकलेंगी और वो कुछ न कुछ जो है वो मार्केट के क्षेत्र में, व्यवसाय के क्षेत्र में कर पाएँगी। और इस पे अवसर पर प्रदेश में चालीस हज़ार से अधिक स्वयं सहायता समूह काम कर रहे हैं। सबसे बड़ी चुनौती है कि उनको बाज़ार उपलब्ध करवाना। बाज़ार ना होने की दशा में वो लोग अपने उत्पाद को अधिक मात्रा में नहीं सेल कर पाते हैं। तो इस तरह से देखिए आपने सरकार ने हिमरिया के माध्यम से राज्य के कई स्थानों पर नेशनल हाईवे के किनारे सौ से अधिक आउटलेट खोलने का निर्णय लिया है। जितने भी हाईवे हैं, हाईवे के किनारे सौ से अधिक आउटलेट आउटलेट होंगे, वहाँ पे दुकानें बनाई जाएँगी और वो समूह की महिलाओं को दी जाएँगी। तो वहाँ पे किराए पे लेकर के या कैसे भी जो ऐसे भी सरकार देती है, समूह की महिलाएँ जो है वहाँ पे दुकानें लेंगी और उसको अपना सामान जो है वहाँ पर बेचेंगी।
तो इससे उन्हें जो है उनका सामान शहरों में बिकेगा और दूर दूर तक जाएगा और उनको अधिक पैसा और अच्छा पैसा, अच्छा मुनाफा कमाने का अवसर प्राप्त होगा। तो इस तरह से जो सरकार जो है बहुत सारा सब समूह के लिए प्रयास कर रही है। तो यहाँ पर सिर्फ बाँस के उत्पाद के अलावा जो है अन्य बहुत से उत्पाद जैसे बड़िया, पापड़ आदि भी बिक्री के लिए रखे जा सकेंगे। तो समूह की महिलाएँ बहुत सारे उत्पाद बनाती हैं, बढ़िया है, पापड़ है, बाँस के सजावटी सामान है और उपयोगी सामान है और कपड़ों के भी बहुत सारे जो है उपयोगी सामान है। बहुत सारी चीज़ें जो है बनाती हैं समूह की महिलाएँ, जिन्हें बेचने के लिए एक अच्छा बाज़ार उनको नहीं मिल पाता है। तो अब जो है समूह की महिलाएँ जो हैं वो बाज़ार उन्हें उपलब्ध सरकार करवाएगी, जिसके माध्यम से अच्छा पैसा कमा पाएँगी। तो मैं आपको ये परामर्श दूँगी कि आप समूह में जुड़े हैं तो कोई ना कोई उत्पाद ज़रूर बनाइए। देखिए, सफलता एक दिन में नहीं मिल जाती है, काफ़ी दिनों की मेहनत के बाद ही मिलती है। आज आप उत्पाद बनाएँगे, धीरे धीरे वो अपने गाँव में बेचेंगे और धीरे धीरे आपकी पहचान बनेगी, फिर आपको सरकार के द्वारा मार्केट भी मिलेगी। आप धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ते जाएँगे और जब आप कुछ बनाएँगे ही नहीं, कोई व्यवसाय ही नहीं करेंगे, तो आप अचानक किसी भी चीज़ को प्राप्त नहीं कर पाएँगे। तो जब आप के उत्पाद को मार्केट मिलेगा, शहर तक पहुंचेंगे, आगे बेचेंगे, तो आपकी अर्थव्यवस्था में सुधार होगा और इस तरह से आपको गाँव के बाज़ार के पे निर्भर नहीं रहना पड़ेगा, आपको उससे ज़्यादा भी आमदनी होगी। तो गाँव की जो महिलाएँ हैं वो मड़ुआ, आटा, तेल, चावल, शहद, साबुन, सैनिटाइज़र बहुत सारे उत्पाद बनाती हैं और इसके माध्यम से वो अच्छी खासी आमदनी कमा सकती हैं। लेकिन इसके लिए आपको बड़ा बाज़ार चाहिए और बड़ा बाज़ार शहरों तक आपको मिल पाएगा। तो बड़े बाज़ार में आपको पहुँचाने के लिए सरकार प्रयास कर रही है और सरकार ने आपके लिए जो प्रयास किया है बहुत सराहनीय है। सरकार आपके लिए बहुत सारा काम कर रही है। तो समूह की महिलाएँ ध्यान दें और आप भी कोई उत्पाद बनाएँ और इसमें लाभ उठाएँ और समूह से जुड़े हैं तो जुड़ जुड़े तो जब शहरों तक और बाकी जगह तक जब गाँव का शुद्ध और बढ़िया जो है सामान हमें सभी लोगों को उपलब्ध करवा पाएँगे तो वो सब अच्छा सामान ही खरीदेंगे, जिससे कि समूह की आमदनी बढ़ेगी और समूह की महिलाओं को अच्छा लाभ प्राप्त होगा, उनका घर परिवार उन्नति की ओर बढ़ेगा, विकास की ओर बढ़ेगा और गाँवों का भी विकास होगा।
रहिए।
तो समूह के माध्यम से हमारे गाँवों का विकास उन्नति होती जा रही है और आगे भी होगी। आप भी समूह बनाएँ और लाभ उठाएँ। कोई ना कोई रोज़गार समूह में ज़रूर व्यवसाय करिए, कुछ ना कुछ उत्पाद बनाइए और धीरे धीरे आप इसमें आगे बढ़िए, आपको भी लाभ मिलेगा। धन्यवाद। मिलते हैं अगली।